अध्याय इक्यासी, छोटा हिरन बेहोश होने वाला है। दूसरी टेबल पर लोगों की चर्चा सुनकर फॉक्सी का दिल ढोल की तरह धड़क रहा था। भाई, अगर तुम्हें कुछ कहना है तो ठीक से कहो। आप ये कैसे बता पा रहे हैं कि मोटिंग मुझे अलग तरह से देख रहा है? इसके अलावा एक प्यार करने वाले पति की नज़र से। हे हे, शायद उस आदमी की आंखें बहुत अच्छी नहीं हैं। मोटिंग से बात करते समय निंगशी को जोर से खांसी हुई। फॉक्सी ने अभी बोलना समाप्त ही किया था, तभी उसने उस महिला को सहमति में सिर हिलाते हुए देखा। आप सही कह रहे हैं, ये वास्तव में है। जब आप छोटे लड़के को करीब से देखते हैं, हालांकि वह अपने पिता की तरह दिखता है, उसकी आंखें अपनी माँ से बहुत मिलती जुलती हैं, खासकर जब वह मुस्कुराता है। ये सुनकर फॉक्सी अवसाद में जाने वाली थी। ओह, उस महिला की आंखें शायद बहुत अच्छी भी नहीं होंगी। छोटा बन उसके जैसा कैसे दिख सकता है? वह छोटे बन की माँ नहीं है। बिना पलक झपकाए मोटी ने लड़की की आंखों पर नजर डाली। वास्तव में वे वास्तव में काफी एक जैसे थे। उसने पहले देखा था कि जब लिटिल ट्रेजर मुस्कुराता था तो उसकी भौहें और हवाएं फॉक्सी के समान होती थीं। यदि यह महज एक संयोग था तो ये काफी सुखद भाग्य था। ये संक्षिप्त अंतराल शीघ्र ही बीत गया। अपनी सीटों पर बैठने के बाद निंगशी ने राहत की सांस ली। आह, जब आप गर्मियों में वातानुकूलित स्थान पर हॉटपॉट खाते हैं तो ये सबसे सुखद एहसास होता है। डार्लिंग लिटिल बन, मैं कसम खाता हूँ कि तुम्हें इस एहसास से प्यार हो जाएगा। ये पहली बार था कि छोटा बन दो साल में भोजन के लिए बाहर गया था। वह हर चीज़ के प्रति उत्सुक था और हर जगह देखता था। हालांकि केवल तभी जब उसका छोटा हाथ फॉक्सी के हाथ में था, तभी वह शांत रहता था। फॉक्सी ने मेनू पलटा, फिर मोटिंग से उनकी राय पूछी, आप मसालेदार खाना नहीं खा सकते, तो आइए मसालेदार और गैर मसालेदार सूप के साथ हॉटपॉट ऑर्डर करें। आप तय करें। मोटिंग ने सिर हिलाया, अपना कोट उतार दिया और अपना हाथ सीट के पीछे आराम से रख दिया। यह एक बेहद सामान्य क्रिया थी, लेकिन जब उसने ऐसा किया तो उसने फेरोमोन का उत्सर्जन किया, जिससे फॉक्सी को ऐसा महसूस हुआ जैसे उसके दिल में एक छोटा हिरन उछल रहा हो। वह नहीं जानती थी कि हाल ही में क्या हुआ था। ऐसा लग रहा था कि इस तरह की घटनाएं और भी बार बार हो रही हैं। उसके दिल का छोटा सा हिरन बहुत ज्यादा टकराने से बेहोश होने वाला था। क्या फॉक्सी जानबूझकर ऐसा कर रही थी या नहीं? बहुत जल्दी उनके द्वारा ऑर्डर किया गया सूप बेस और व्यंजन आ गए। फॉक्सी ने अपनी भूख को शांत करने के लिए सब कुछ उल्टा कर दिया। महान दानव राजा मो हॉटपॉट खाने के तरीके में काफी सख्त था। उसके पास सब कुछ बहुत अच्छी तरह से गणना की गई थी, हॉटपॉट में वस्तुओं को रखने के क्रम से लेकर उस विशेष वस्तु को पकाने में कितना समय लगेगा। इसके अलावा वो पूरे समय नियमित रूप से उसे और छोटे बन को परोसता रहा। यह उस समय से भी अधिक पेशेवर था जब उन्होंने उसके घर पर हॉटपॉट खाया था।
फॉक्सी ने इतना चिंतामुक्त हॉटपॉट पहले कभी नहीं खाया था। उसे बस खाने पर ध्यान देना था। प्रत्येक वस्तु उत्तमता से पकाई गई थी, इस तरह नहीं कि वह गलती से वस्तुओं को बहुत कम या बहुत देर तक पकाती थी। क्या आप मुझे के साथ एक ही सेट पर काम कर रहे हैं? खाना खाते समय मोटी ने अचानक एक प्रश्न पूछा। प्रतिक्रिया देने से पहले फॉक्सी एक पल के लिए शून्य में देखती रही। जियांग मुए एक आकर्षक युवा व्यक्ति था जो स्वर्ण युग के मुख्य स्तंभों में से एक था और वह लू टिंगजियाओ का भतीजा भी था। यह अजीब नहीं था कि लू टिंगजियाओ को उसकी स्थिति के बारे में पता था। इस प्रकार उसने सिर हिलाया, हाँ, उसने आज सेट में प्रवेश किया। दरअसल मुझे इसके बारे में आज ही पता चला, मैं उसे देखकर चौंक गई। मोटी ने उसके कटोरे में एक मछली का गोला रखा। उसने लापरवाही भरे स्वर में कहा, क्या तुम अच्छे दोस्त हो? फॉक्सी ने अपना सिर खुजाया, लेकिन महसूस किया कि छिपाने के लिए कुछ भी नहीं है, इसलिए उसने ईमानदारी से उत्तर दिया, ये हमारे बीच के रिश्ते को समझाना थोड़ा कठिन है। हमने कुछ समय के लिए डेट किया, लेकिन हम पहले ही बहुत लंबे समय के लिए अलग हो चुके हैं। अभी हम दोस्त हैं। हालांकि मैं अनुमान लगा रहा हूं कि हम बहुत जल्द दोस्त नहीं रहेंगे। उस आदमी ने वापस आते ही मुझ पर हर तरह की नफरत फैलानी शुरू कर दी, वह मुझे लगभग मार ही रहा था। अगर वह तुम्हें धमकाता है तो मुझे बताओ, मोटीन ने कहा। फॉक्सी ने मुस्कुराते हुए कहा, हाँ हाँ, ऐसा नहीं होगा। फिल्म में मैं हमेशा अपने दृश्यों में उसे डोमिनेट करती हूँ। जहाँ तक फिल्म के बाहर की बात है, हम्फ, अगर उसने मुझे धमकाने की हिम्मत की तो मैं जाकर उसकी आंट बन जाऊंगी और अपनी वरिष्ठता का इस्तेमाल करके उसे दबा दूंगी। इतना कहने के बाद फॉक्सी और मोटिंग दोनों सदमे में थे। फॉक्सी को नफरत थी कि वह अपना सिर जमीन पर नहीं पटक सकती थी। क्यों नहीं कर सका वह? पकड़ना, पीछे, यह खींचा हुआ, ढीला मुंह। अध्याय बयासी। आप छोड़ना चाहते हैं? फॉक्सी ने जल्दी से उसके कटोरे में खाना डाला जैसे कि उसका जीवन उस पर निर्भर हो। हे हे, मैं मैं तो बस मजाक कर रही थी, कृपया बुरा मत मानना। मोटी को ऐसा लग रहा था मानो वह बिल्कुल भी गुस्से में नहीं है और वास्तव में अच्छे मूड में था। ये कहते हुए उसके होंठ सिकुड़ गए। अच्छा विचार है। फॉक्सी आश्चर्यचकित थी। उसने वास्तव में सोचा था कि यह एक अच्छा विचार था। फॉक्सी, मोटी ने अचानक उसकी ओर गंभीरता से देखा। उन गहरी आंखों से घूरने के बाद वह घबरा गई। क्या यदि आप अपना मन बदलते हैं तो आप किसी भी समय मुझे ढूंढ सकते हैं, मोटीन ने कहा। ये सुनकर फॉक्सी का दिल जोर से धड़क उठा। वह जानती थी कि वह शादी के प्रस्ताव का जिक्र कर रहा था। हालांकि मोटिंग ने पिछली बार स्पष्ट रूप से उसे अस्वीकार करने के बाद से इसका दोबारा उल्लेख नहीं किया था, लेकिन वह महसूस कर सकती थी कि मोटिंग का उसके प्रति रवैया शुरू से ही अलग था। इसके अलावा उनके बीच का माहौल और भी अधिक अस्पष्ट हो गया था।
सबसे बुरी बात यह थी कि उसका दिल धीरे धीरे उसके नियंत्रण से बाहर होता जा रहा था। शायद यह वैसा ही था जैसे जियांग मुए ने कहा था कि वह उसके अच्छे रूप से मंत्रमुग्ध हो गई थी। पाँच साल पहले हुई उस घटना के बाद से ही उसने सोच लिया था कि वह अब कभी किसी से प्यार नहीं करेगी। यहाँ तक कि एक लंबा समय ऐसा भी आया था जब उसके मानस में बहुत बड़ी समस्या थी। उसे पुरुषों से बेहद नफरत थी और वह खुद को उनके प्रति पक्षपाती मानती थी, खासकर जब वह कमीनों को देखती थी। वह खुद पर नियंत्रण खो देगी और उसका दिल उन्हें स्वर्गीय दंड देने की इच्छा से भर जाएगा। हालांकि पिछले कुछ वर्षों में उसकी मानसिक स्थिति काफी संतुलित हो गई थी, फिर भी वह पुरुषों के करीब जाने की धारणा को अस्वीकार कर देती थी। शादी के लिए किसी को ढूंढना पूरी तरह से एक कल्पना थी जो उसके लिए सच नहीं होगी। हालांकि उसके सामने यह आदमी, जिसका चेहरा हमेशा भावशून्य रहता था जैसे कि उसके चेहरे की नसें लकवाग्रस्त हो गई हों, यह आदमी जिसकी भयानक आभा थी, जो अक्सर उसे डर का एहसास कराता था, उसने अनजाने में उसके मोटे खोल में एक दरार खोल दी थी उसका दिल। हॉटपॉट खाने के बाद लिटिल बन इतना थक गया था कि जब वे आधे घर में थे तब वह सो गया। निंगशी ने उस कोमल छोटे बच्चे को अपने आलिंगन में ले लिया और उसे छोड़ना बर्दाश्त नहीं कर सकी। आह, कितनी भयानक स्थिति है। बड़ा बन पहले से ही उसे भ्रमित कर रहा था और अब एक छोटा बन था। उसने पाया कि जब वे एक साथ समय बिता रहे थे तो उसे यह छोटा सा बन और भी अधिक पसंद आने लगा था। यह इस हद तक था कि अगर वह उसे एक दिन के लिए भी नहीं देखती तो उसे उसकी याद आने लगती। अगर आज वह उसे गले नहीं लगाती तो उसे लगता कि कुछ कमी है। ये बहुत अच्छा संकेत नहीं था। जब वे घर पहुंचे, फॉक्सी ध्यान से उस छोटे लड़के को अपने कमरे में ले गई। मोटी दरवाजे के जंप पर बगल में झुक गया, उसकी नज़र गर्म थी। मैंने तुम्हें इन कुछ दिनों में परेशान किया है। मोटी ने बाहर निकलने से पहले लिटिल ट्रेजर को कंबल से ढक दिया। यह कोई परेशानी की बात नहीं है, मुझे लिटिल बन बहुत पसंद है। काफी देर तक झिझकने के बाद उसने संतुष्टिपूर्ण भाव दिखाया और मुस्कुराई, लिटिल बन बेहतर और बेहतर होता जा रहा है। ऐसा लगता है कि मुझे जल्द ही यहाँ रहने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मोटी की अभिव्यक्ति अचानक डूब गई। आप जाना चाहते हैं? फॉक्सी उसकी तेज नज़र से भयभीत होकर एक कदम पीछे हट गई। वह मुझे लिटिल बन के ठीक होने के बाद चले जाना चाहिए था। अगर मैं इतनी देर तक घुसपैठ करूंगी तो मुझे बुरा लगेगा। मोटिंग, आप हस्तक्षेप नहीं कर रहे हैं। फॉक्सी के पास अपना सिर उठाने और सीधे उसकी आंखों में घूरने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। मैं फंसी हुई महसूस करूंगी। मोटी की भौहें एक दूसरे से चिपक गईं, फंस गए। हाँ, फॉक्सी ने बोलने से पहले गहरी सांस ली। ईमानदारी से कहूँ तो मैं बहुत अनुशासित व्यक्ति नहीं हूँ। यहाँ रहते हुए मुझे ऐसा लगता है कि मुझे हर समय अपने कार्यों और शब्दों पर नज़र रखनी होगी। मोटिंग, आपको उन पर ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है।
फॉक्सी ने अपना माथा पकड़ लिया और बेबसी से कहा, ठीक है, भले ही आपको कोई आपत्ति न हो, मुझे अपनी गोपनीयता की आवश्यकता है। मैं अपने दोस्तों को कभी कभार खेलने के लिए घर लाऊँगी या मुझे काम के बाद थोड़ा आराम करने की ज़रूरत होगी। मैं अपनी बाइक चला सकती हूँ, बार और होटलों में डांस कर सकती हूँ, और अगर मुझे कोई अच्छा दिखने वाला लड़का मिलता है जो मेरे टाइप के हिसाब से फिट बैठता है, तो मैं उसे रात के लिए अपने पास भी ला सकती हूँ। पर्याप्त। जैसे जैसे वह सुनता रहा, मोटी की अभिव्यक्ति और भी बदसूरत हो गई, जब तक कि वह अंततः उसे बीच में रोकने से खुद को नहीं रोक सका। अध्याय तिरासी, जागृत होकर चूमा। देर रात फॉक्सी बिस्तर पर लेटी हुई थी और उसके दिमाग में लाखों विचार घूम रहे थे। वह सुंदर लड़कों को घर नहीं लाती। वे सभी किसी भी तरह उसके साथ बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करेंगे और जो भी कोशिश करेंगे उन्हें गली में पीटा जाएगा। खासकर जब वह विवाहित पुरुषों को अपनी उंगलियों पर अंगूठी के निशान के साथ देखती थी, तो वह उन्हें तब तक पीटती थी जब तक कि वे अपनी मां के लिए रोने न लगे। जहां तक उसकी सेक्स लाइफ की बात है, स्पष्ट रूप से कहें तो यह एक त्रासदी थी। उसने ऐसा एकमात्र बार किया था जब वह पाँच साल पहले की रात थी। संभवतः यह उसकी पहली बार की छाया ही थी जो उसे प्रभावित कर रही थी। उसे हमेशा सेक्स के प्रति घृणा महसूस होती थी। मोटी को आज रात उसकी सीमा से अधिक उकसाया गया था। हालांकि उसके पास कोई अन्य विकल्प नहीं था। अंततः उसे किसी भी तरह छोड़ने का विषय उठाना ही होगा, ऐसा क्यों न किया जाए और इससे पहले कि वह स्थिति को नियंत्रित न कर सके, चली जाए। उसे पहले छोड़ना हमेशा उसे जाते हुए देखने से बेहतर था जब उसके अतीत के सबसे बदसूरत हिस्से उसके सामने उजागर हो गए थे। उसकी अस्थिर भावनाओं के कारण उसे नींद में हर तरह के गंदे दुस्वप्न सताने लगे। धुंधले सपनों के परिदृश्य में विभिन्न आवाज़ें उसके कानों के पास चिल्ला रही थीं। फॉक्सी, तुम्हें मुझसे लड़ने का क्या अधिकार है? खून से संबंधित होने के अलावा आप सिर्फ एक बेकार व्यक्ति हैं और उसके नाम पर आपका कोई लेना देना नहीं है। तुम्हारे पास अभी भी उस कमीने के बारे में पूछने की हिम्मत है। आप क्या करने का प्रयास कर रहे हैं? मुझे मत बताओ कि तुम उसे जन्म देने और उसका पालन पोषण करने की योजना बना रहे थे। बच्चा समय से पहले पैदा हुआ था और पैदा होते ही मर गया। फॉक्सी, मैं तुम्हें बता रहा हूँ, अब से मेरी नाला हाई डॉटर है, तुम्हारे जैसी कोई बेटी नहीं होगी। अब आप हमारे स्मिथ परिवार से संबंधित नहीं हैं। फॉक्सी, मुझे क्षमा करें, चलो अलग हो जाएं। मैं तुम्हारी देखभाल करना बंद नहीं करूंगी, मैं तुम्हें अपनी प्यारी छोटी बहन की तरह मानूंगा। वह अपनी पूरी ताकत से दौड़ी, दौड़ती रही, दौड़ती रही, उन भयानक आवाज़ों को छोड़ने की कोशिश करती रही। वह दौड़कर अस्पताल की छत पर पहुंची तो नीचे अथाह खाई थी। ऐसा लग रहा था कि उस खाई में कोई शैतानी आकर्षण है जो उसे कदम दर कदम आगे बढ़ने के लिए खींच रहा है।
अंत में उसने अपनी आंखें बंद कर ली और कूद पड़ी। जैसे ही उसने छलांग लगाई, वह हमेशा की तरह चौंक कर जाग नहीं गई, बल्कि वह एक आकर्षक और सौम्य सपने में गिर गई। इस बार यह कोई बुरा सपना नहीं था, बल्कि एक कामुक सपना था। उसे पहले भी इस तरह के सपने आए थे, लेकिन उनके साथ हमेशा अत्यधिक भय और लाचारी भी जुड़ी रहती थी। हालांकि इस बार यह अलग लग रहा था। एक एक करके उसके माथे, आंखों, नाक और होठों पर ठंडे चुंबनों की बारिश होने लगी। उसे वह घृणा और गंदगी महसूस नहीं हुई जो वह आमतौर पर महसूस करती थी, बल्कि उसे ऐसा लगा जैसे उसके साथ दुनिया की सबसे कीमती चीज की तरह व्यवहार किया गया हो। वह कौन था? आह, ये दुखदाई है। उसने उसे क्यों काटा? मोटी जितना खुद को रोकने की कोशिश कर रहा था, आखिरकार वह विरोध नहीं कर सका और उसके कमरे में चला गया। हालांकि वह जानता था कि उसे उसे नहीं जगाना चाहिए, लेकिन उसकी हरकतें अनजाने में क्रूर रूप धारण कर चुकी थीं। यह महिला उसे हमेशा इतनी आसानी से नियंत्रण खोने के लिए प्रेरित कर सकती है। अगर मुझे कोई अच्छा दिखने वाला लड़का मिलता है जो मेरे टाइप के हिसाब से फिट बैठता है, तो मैं उसे रात के लिए भी अपने पास ला सकती हूँ। ये वाक्यांश एक ग्रह की तरह था जो तेज गति से दुर्घटनाग्रस्त होकर उसकी तर्कसंगतता को धूल में मिला रहा था। जब उसके होंठ और जीभ लड़की की चिकनी और मुलायम गर्दन पर फिसले, तो वह अपनी छाती में बढ़ती वासना को रोक नहीं सका। उसने एक जानवर की तरह अपने शिकार को चिन्हित करने के लिए सबसे आदिम विधि का उपयोग करते हुए जमकर काटा। वह वह जैसे ही खून की गंध हवा में फैली, एक लड़की की कमजोर आवाज उसके कानों में गूंजी। मोटी की पीठ अकड़ गई और उसका पूरा शरीर सुन्न हो गया, मानो किसी ने ठंडे पानी का एक बेसिन लिया हो और उस पर डाल दिया हो। उस आदमी का सिर अभी भी उसकी गर्दन में दबा हुआ था। उसकी गर्दन पर दर्द के कारण फॉक्सी जोर से चिल्लाने लगी, लेकिन वह इसे सहन कर सकती थी। उसने अजीब तरह से याद दिलाया, ओह वह, मैं केवल सो रही थी, लेकिन मैं गहरी नींद में नहीं थी। आप, आपकी हरकतें ऐसी थीं, मैं उठने के अलावा कुछ नहीं कर सकी। वह पहले तो सोने का नाटक करने की योजना बना रही थी, लेकिन अंत में वह ऐसा नहीं कर सकी। ये बहुत दर्दनाक था। इस समय मोटी की अथाह आंखें पहले से ही रात के अंधेरे में घुल मिल चुकी थीं। उसने धीरे से अपना सिर उठाया, उसकी निगाहें उस पर टिक गईं और उसने अपनी उंगली से उसकी ठुड्डी पकड़ ली। उसने उसे धीरे से सहलाया। उसका स्वर नरक से आए इनक्यूबस की तरह था, जैसे उसने कहा, मम्मा, तो आप जाग गए। तो क्या हुआ? जैसे ही उसने बोलना समाप्त किया, उसने उसके हाथों को उसके सिर के ऊपर खींचा और नीचे दबाया, फिर नीचे झुककर बिना किसी हिचकिचाहट के उसके होठों को चूम लिया। आह, ये दुखदाई है। उसने उसे क्यों काटा? मोटी जितना खुद को रोकने की कोशिश कर रहा था, आखिरकार वह विरोध नहीं कर सका और उसके कमरे में चला गया। हालांकि वह जानता था कि उसे उसे नहीं जगाना चाहिए, लेकिन उसकी हरकतें अनजाने में क्रूर रूप धारण कर चुकी थीं। यह महिला उसे हमेशा इतनी आसानी से नियंत्रण खोने के लिए प्रेरित कर सकती है।
अगर मुझे कोई अच्छा दिखने वाला लड़का मिलता है जो मेरे टाइप के हिसाब से फिट बैठता है, तो मैं उसे रात के लिए भी अपने पास ला सकती हूँ। ये वाक्यांश एक ग्रह की तरह था जो तेज गति से दुर्घटनाग्रस्त होकर उसकी तर्कसंगतता को धूल में मिला रहा था। जब उसके होंठ और जीभ लड़की की चिकनी और मुलायम गर्दन पर फिसले तो वह अपनी छाती में बढ़ती वासना को रोक नहीं सका। उसने एक जानवर की तरह अपने शिकार को चिन्हित करने के लिए सबसे आदिम विधि का उपयोग करते हुए जमकर काटा। वह वह जैसे ही खून की गंध हवा में फैली, एक लड़की की कमजोर आवाज उसके कानों में गूंजी। मोटी की पीठ अकड़ गई और उसका पूरा शरीर सुन्न हो गया, मानो किसी ने ठंडे पानी का एक बेसिन लिया हो और उस पर डाल दिया हो। उस आदमी का सिर अभी भी उसकी गर्दन में दबा हुआ था। उसकी गर्दन पर दर्द के कारण फॉक्सी जोर से चिल्लाने लगी, लेकिन वह इसे सहन कर सकती थी। उसने अजीब तरह से याद दिलाया, ओह वह, मैं केवल सो रही थी, लेकिन मैं गहरी नींद में नहीं थी। आप, आपकी हरकतें ऐसी थीं, मैं उठने के अलावा कुछ नहीं कर सकी। वह पहले तो सोने का नाटक करने की योजना बना रही थी, लेकिन अंत में वह ऐसा नहीं कर सकी। ये बहुत दर्दनाक था। इस समय मोटी की अथाह आंखें पहले से ही रात के अंधेरे में घुल मिल चुकी थीं। उसने धीरे से अपना सिर उठाया, उसकी निगाहें उस पर टिक गईं और उसने अपनी उंगली से उसकी ठुड्डी पकड़ ली। उसने उसे धीरे से सहलाया। उसका स्वर नरक से आए इनक्यूबस की तरह था, जैसे उसने कहा, मम्मा, तो आप जाग गए। तो क्या हुआ? जैसे ही उसने बोलना समाप्त किया, उसने उसके हाथों को उसके सिर के ऊपर खींचा और नीचे दबाया, फिर नीचे झुककर बिना किसी हिचकिचाहट के उसके होठों को चूम लिया। अध्याय चौरासी। शायद वह नींद में चल रहा है। ओह, फॉक्सी अवचेतन रूप से मुक्त होकर संघर्ष करना चाहती थी, लेकिन उसके हाथ बंद थे और उसके पैर उस आदमी के घुटनों से दबे हुए थे। वह बिल्कुल ऐसी लग रही थी जैसे वह इसके लिए भीख मांग रही हो। ये कैसी दुखद स्थिति थी। शायद वह अभी भी सपना देख रही थी और अभी तक जागी नहीं थी। ऐसा तब तक नहीं हुआ जब तक फॉक्सी की सांसें धीरे धीरे खत्म होने लगी और वह अपनी आखिरी सांस पर थी कि मोर्टिन ने आखिरकार अपने होंठ छोड़ दिए। वह उसकी गर्दन के उस हिस्से पर गया जहां उसने अभी काटा था, और फिर वह जलती हुई गर्म जीभ घाव पर आगे पीछे करने लगा, मानो उसे आराम दे रही हो, लेकिन इससे फॉक्सी और भी भयभीत हो गई। अरे मोर्टिंग, मोर्टिंग, फॉक्सी ने उसे कई बार बुलाया, लेकिन दूसरे को अपने पूरे शरीर में व्यस्त होने के अलावा कोई प्रतिक्रिया नहीं हुई। सामान्य संयमित सज्जन व्यक्ति और उस गर्मजोशी का कोई निशान नहीं था जिससे वह परिचित थी। वे नुकीले दांत उसकी इच्छा से हिले और उसकी गर्दन से उसके कॉलरबोन तक फिसले और और भी नीचे चले गए। नहीं, नहीं, जो यादें उसके मन में शीतनिद्रा में थीं, वे अचानक उभर आई और उसके दिमाग में बाढ़ आ गई। वे उसे अपने साथ ले गए और उसे चिपचिपे दलदल की तरह दफना देने की धमकी दी, जिससे उसका पूरा शरीर अनियंत्रित रूप से कांपने लगा। जैसे ही फॉक्सी को लगने लगा था कि वह मर गई है, उसके शरीर की सारी हरकतें रुक गईं, बस उसका भारी और कठोर शरीर बिना किसी हलचल के पहाड़ की तरह उसके शरीर पर दबा हुआ रह गया। घुटन का वह एहसास धीरे धीरे खत्म हो गया, उसके दिल में केवल कोरा भ्रम रह गया।
मोटिंग, फॉक्सी ने उस आदमी के कंधे को थपथपाने की कोशिश की, लेकिन कोई प्रतिक्रिया नहीं हुई। कुछ और सेकंड इंतजार करने और ये देखने के बाद कि दूसरा बिल्कुल भी हिल नहीं रहा है, फॉक्सी ने सावधानीपूर्वक उसे हल्के आंदोलनों के साथ एक तरफ पलटने की कोशिश की। खिड़की से आ रही चांदनी की रोशनी में उसने देखा कि वह आदमी सोए हुए राजा की तरह अपनी आंखें बंद करके शांति से लेटा हुआ था, जैसे कि वह भयानक जानवर जैसा आदमी अभी अभी वह नहीं रहा हो। दुनिया में क्या चल रहा था? मुझे मत बताओ, मुझे मत बताओ कि वह नींद में चल रहा था। फॉक्सी ने मन ही मन बुदबुदाया। ऐसा लगा जैसे केवल यही स्पष्टीकरण उपयुक्त है। हालांकि, क्या उसके नींद में चलने का तरीका बिल्कुल नया नहीं था? आधी रात को वह उसके कमरे में आया और पिशाच की तरह उसे काटने लगा। वह अभी अभी उसके साथ बातचीत करने में भी कामयाब रहा, जैसे कि वह नींद में नहीं चल रहा हो। मोटिंग की सांसें एक समान और गहरी थी, ऐसा लग रहा था मानो वह सो गया हो। फॉक्सी ने उसे जगाने की हिम्मत नहीं की, उसे चिंता थी कि वह फिर से पागल हो जाएगा। हालांकि, उसे इस तरह यहाँ छोड़ना भी सुरक्षित महसूस नहीं हुआ। इतनी रात को वह मदद के लिए किसे बुला सकती थी? इधर उधर सोचने के बाद आखिरकार उसे किसी का ख्याल आया। उसने अपना फोन उठाकर मो जिंग को फोन किया। हेलो जियोशीशी, बहुत खूब, आप वास्तव में मुझे इतनी रात को कॉल कर रहे हैं। क्या हुआ, क्या हुआ? मो जिंग बहुत तेज था, मानो वह फोन पर चिल्ला रहा हो। फॉक्सी को पहले तो चिंता हो रही थी कि वह देर रात को फोन करके उसे परेशान कर रही होगी। हालांकि रेखा की दूसरी ओर लू जिंगली की आवाज़ इतनी ऊर्जावान थी और पृष्ठभूमि से बहुत शोर आ रहा था। इसकी आवाज़ से लग रहा था कि वह कोई पार्टी कर रहे हैं। मो जिनेंग, मुझे तुमसे कुछ पूछना है। दूर पूछो, दूर पूछो। आपका भाई, क्या चल रहा है? मेरे भाई को क्या हो रहा है? उद्धरण चिन्ह डॉट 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 उद्धरण चिन्ह। क्या यह आदमी पुनरावर्तक था? उसे हर बात दो बार क्यों कहनी पड़ी? फॉक्सी एक पल के लिए अवाक रह गई और उत्सुकता से पूछने लगी, क्या तुम्हारा भाई नींद में चलता है? फोन पर बात करते समय फॉक्सी ने ध्यान नहीं दिया कि जो आदमी उसके बगल में सीधा लेटा हुआ था वह सवाल पूछने के बाद अकड़ गया। उस अजीब स्थिति से बाहर निकलने के लिए ही उसे यह आइडिया सूझा था। उसने नहीं सोचा था कि फॉक्सी वास्तव में मोजिंग को बुलाएगी। क्या होगा यदि वह मूर्ख व्यक्ति अपनी चाल छोड़ दे? फिर तो उसे अपनी टांगें ही तोड़नी पड़ेंगी। अध्याय पिचासी, बिस्तर साझा करना। फोन के दूसरे छोर पर मोजिंग अचानक कुछ सेकंड के लिए चुप हो गया, जिससे फॉक्सी और भी अधिक उत्तेजित महसूस करने लगी। उसने तुरंत फिर से पूछा, दूसरा युवा मास्टर, क्या वह ऐसा करता है या नहीं? अगर वह सिर्फ नींद में चल रहा होता तो यह कोई बड़ी समस्या नहीं थी, लेकिन अगर मोटिंग को कोई अन्य बीमारी होती तो उसे तुरंत उसे अस्पताल भेजना पड़ता। ये सचमुच डरावना था कि आधी रात को वह अचानक एक विकृत व्यक्ति में बदल गया और फिर अचानक बेहोश हो गया। ठीक है। आह, मुझे ये थोड़ा अजीब लगा कि आपने अचानक ये पूछा।
वास्तव में उसे ऐसी समस्या है। तुम्हें कैसे पता चला कि मेरा भाई नींद में चलता है? मो जिंग ने उत्तर दिया, उसका लहजा सामान्य लग रहा था। ये सुनने के बाद फॉक्सी ने आखिरकार राहत की सांस ली। वह हंसते हुए सहज लग रही थी, ये कुछ खास नहीं है। आधी रात में मुझे प्यास लगी थी इसलिए मैं पानी पीने के लिए नीचे गई और मैंने देखा कि वह लिविंग रूम के बीच में शून्य में खड़ा घूर रहा था। उसने मुझे डरा दिया, बस इतना ही। अरे हाँ, मो जिंग का स्वर चिंतनशील लग रहा था। फिर वह गंभीरता से बोला, यह कोई बड़ी बात नहीं है, ये तो बस एक पुरानी समस्या है। उस पर बुरा मत मानना और वह जो कर रहा है उसे करने दो। सुनिश्चित करें कि उसे जगाने से बचें। वह अपने आप ही अपने कमरे में वापस चला जाएगा। आह, उसे जारी रखने दो और उसे मत जगाओ। फिर फिर, ठीक है, मैं समझ गया। इस चिंता में कि मो जिंग को पता चल जाएगा कि कुछ गड़बड़ है, फॉक्सी ने जल्दी से फोन काट दिया। सिरदर्द के साथ उसने मोटिंग की ओर देखा जो उसके बगल में लेटा हुआ था। उसे जगाने से बचाने के लिए क्या उसे सचमुच उसे यहाँ ऐसे ही पड़ा रहने देना था? अगर वह फिर से नींद में चलने लगे तो क्या होगा? वह चिंता में डूबी जा रही थी। इस अचानक अप्रत्याशित विकास के कारण वह सर्वव्यापी घबराहट जो उसने पहले अनुभव की थी वह पहले ही बिना किसी निशान के पूरी तरह से गायब हो गई थी। उसने उस आदमी की ओर देखा जो उसके बगल में पूरी तरह से अनजान सो रहा था। वह जितना अधिक देखती उतना ही क्रोधित होती जाती। अंत में, जैसे कि अपना गुस्सा निकालने के लिए, वह आगे बढ़ी और उसके चेहरे पर चुटकी ली, कमीने, तुम इतने आराम से सो रहे हो। मैं आपके कारण लगभग डर गई थी कि आपकी शीघ्र मृत्यु हो जाएगी। पागलों की तरह काटे जाने के बाद भी मोटिंग अभी भी काफी आज्ञाकारी था और पूरी तरह से हानिरहित दिख रहा था। संतुष्ट होने से पहले उसने उसे कई बार चिकोटी काटी और अपना हाथ हटा लिया। ऐसा लग रहा था जैसे वह अब केवल उसके अपने आप चले जाने का इंतजार कर सकती थी। उसने सुना था कि अगर नींद में चलने वाले लोगों को जगाया जाए तो उन्हें बहुत बड़ा झटका लग सकता है और संभवतः वे मर भी सकते हैं। हालांकि वह स्पष्ट रूप से वही थी जिसे सबसे बड़ा झटका लगा था। फॉक्सी ने मूल रूप से सोने के लिए वापस जाने से पहले मोटिंग के जाने का इंतजार करने की योजना बनाई थी, लेकिन वह अपने कान के पास स्थिर दिल की धड़कन सुनते हुए अनजाने में सो गई। काफी देर के बाद उसके बगल वाले आदमी ने धीरे से अपनी स्याह काली आंखें खोली, राहत की अभिव्यक्ति प्रकट की। फिर उसने बिना सोचे समझे लड़की को देखा और अपनी उंगली से उसकी हल्की फुल्की भौहों को धीरे से छुआ, जिससे उसके चेहरे पर एक जटिल भाव दिख रहा था। अगली सुबह फॉक्सी एक फ़ोन कॉल से जाग गई। फ़ोन उठाने के बजाय उसकी पहली प्रतिक्रिया ये थी कि उसने अपना सिर घुमाकर अपनी तरफ देखा। निश्चित रूप से मोटी पहले ही जा चुका था। बाद में उसने घबराकर फोन टटोला और एक्सेप्ट बटन दबा दिया। एक सेकंड बाद तुरंत फोन पर एक उग्र आवाज़ सुनाई दी। फॉक्सी, अब तुमने सचमुच ही कर दिखाया है। मैं शुरू से ही आपको अपने शब्दों और कार्यों के बारे में सावधान रहने और कंपनी को शर्मिंदा करने से बचने की चेतावनी देता रहा हूं, लेकिन आप देखिए, अभी आपकी वजह से कंपनी में हर किसी का चेहरा खराब हो गया है।
फॉक्सी तुरंत उठी, क्या हुआ? किमी ने अप्रसन्नता से कहा, वेबो पर खुद ही देख लो। फॉक्सी बिस्तर से उठी और अपने वीबो में लॉग इन करने के लिए जल्दी से कंप्यूटर चालू कर दिया। तब उसे एहसास हुआ कि उसका वीबो फट गया है। अधिकांश अभिनेताओं के वीबोस का आमतौर पर उनके प्रबंधन द्वारा ध्यान रखा जाता था। बेशक, फॉक्सी को वह इलाज नहीं मिला। उसने कोई अनुयायी नहीं खरीदा था या कोई अभियान शुरू नहीं किया था। वीबो पर उनके केवल तीस हजार से कुछ अधिक प्रशंसक थे। वह किसी इंटरनेट सेलिब्रिटी की बराबरी भी नहीं कर सकी। आमतौर पर उसे अपने दैनिक जीवन के बारे में कुछ बातें साझा करने में आनंद आता था, लेकिन टिप्पणियों और पसंदों की संख्या कभी भी सौ से अधिक नहीं हुई थी। हालांकि अभी दस हजार से अधिक उल्लेख और टिप्पणियां अचानक रातों रात सामने आ गई थीं। जितनी जल्दी हो सके इन संदेशों पर नजर डालने के बाद अंततः उसे एहसास हुआ कि क्या हुआ था। अध्याय छियासी, तूफान को और भी जोर से भड़कने दो। फॉक्सी की प्रतिष्ठा को कीचड़ में धकेल दिया गया था और वह भी बहुत बुरी तरह से। कल आधी रात को वेबो पर एक लोकप्रिय टैब्लॉइड ब्लॉगर ने एक लंबी पोस्ट प्रकाशित की थी। शीर्षक था the story of how the scheming Foxy एक अभूतपूर्व रूप से बेशर्म व्यक्ति के रूप में टॉप पर पहुंची। सामग्री का सारांश ये था कि वह अपनी भूमिका पाने के लिए निर्देशक के साथ सोई थी और अमीर बूढ़ों को अपने उपहार देने के लिए बहकाने के लिए घूमी थी। यहाँ तक कि उसने फिल्मांकन के दौरान जानबूझकर जियांग मुए का फायदा उठाया था। पोस्ट में यहाँ तक कहा गया कि जब वह सेट पर होती थी तो उनके कमरे का दरवाज़ा हमेशा खुला रहता था। जो कोई भी उसके साथ सोना चाहता था वह सीधे अंदर आ सकता था और उसके साथ सो सकता था। इससे वह पूरी तरह से एक वेश्या की तरह लग रही थी जो बेहद आसान थी और जिसमें किसी भी नैतिक सीमा का पूरी तरह से अभाव था। इससे जियांग मुए के प्रशंसकों में आक्रोश फैल गया। उन्होंने एकजुट होकर विरोध जताया कि उनके आदर्श को ऐसी ही एक महिला के साथ जोड़ा गया है और उन्होंने गुस्से में मांग की कि प्रोडक्शन क्रू दूसरी महिला लीड को बदल दे। फॉक्सी की सबसे हालिया पोस्ट पर टिप्पणियां देखने में असहनीय थीं। ये पूरी तरह क्रोधपूर्ण शापों से भरा हुआ था। हर कोई चिल्ला रहा था, फॉक्सी, मनोरंजन उद्योग से बाहर निकल जाओ। क्या आपने इसे अब स्पष्ट रूप से देखा है? कंपनी की छवि बचाने के लिए अभी माफीनामा पोस्ट करें। चांदली ने गुस्से से एक आदेश उगल दिया। फॉक्सी ने व्यंग्यपूर्वक कहा, माफी का एक बयान। आमतौर पर जब किसी कंपनी में अनुबंधित अभिनेताओं को इस तरह की स्थिति का सामना करना पड़ता है तो कंपनी अभिनेताओं की बेगुनाही पर जोर देने और क्षति नियंत्रण करने के लिए एक विशेष जनसंपर्क टीम का आयोजन करेगी। दूसरी ओर किमी, मानो किमी वास्तव में चाहती थी कि वह कंपनी की छवि को भुनाए। किमी केवल उसे पूरी तरह से बदनाम करने की कोशिश कर रही थी। माफी मांगने से ऐसा लगेगा मानो वह उस ब्लॉग में लिखी हर बात को स्वीकार कर रही हो। ये सही है, बेहतर होगा कि मैं इसे आज रात आठ बजे से पहले देख लूं।
ये सबसे अच्छा होगा यदि यह एक वीडियो होता क्योंकि वह अधिक ईमानदार दिखता है। अन्यथा तब तक प्रतीक्षा करें जब तक आपको कलाकारों से बाहर न कर दिया जाए। समय आने पर कंपनी भी आपकी रक्षा नहीं कर पाएगी। चांगली द्वारा ये धमकी जारी करने के बाद उसने बेरहमी से फोन काट दिया। इस कॉल के बाद फॉक्सी जाग गई। उसने बहुत पहले ही इस तरह की स्थिति की आशंका जताई थी, लेकिन उसने यह उम्मीद नहीं की थी कि दूसरा पक्ष इतनी जल्दी कार्रवाई करेगा। ऐसा लग रहा था जैसे जिया क्विंकिंग एक सेकंड भी इंतजार नहीं कर सकती थी। निंग जुएलुओ ने आग में ईंधन डालने के साथ उसे एक ही रात में एक प्रचंड तूफान में फेंक दिया था। अच्छे से जो है सामने रखो। वह वास्तव में चिंतित थी कि वे कोई कदम नहीं उठाएंगे। फॉक्सी तुरंत बिस्तर से उठी और नहा धोकर आई। बाद में उसने अपने कॉस्मेटिक उत्पाद निकाले और अपना मेकअप लगाना शुरू कर दिया। आधे घंटे बाद उसने शीशे में अपना चेहरा देखा। मेकअप लगाने के बाद वह सुस्त और पीली हो गई थी, फिर भी मीठी दयनीय। उसने संतुष्टि में सिर हिलाया। जैसे ही उसने मेज साफ की, दरवाजे पर दस्तक हुई। फॉक्सी दरवाज़ा खोलने के लिए खड़ी हुई। बाद में वह शून्य होकर देखती रही। ये कल का विकृत मोटिंग था। पिछली रात की घटनाओं के बाद अब उसे उसे देखकर वास्तव में थोड़ा अजीब लग रहा था। फॉक्सी के बोलने की प्रतीक्षा किए बिना मोटिंग ने उसका अतुलनीय रूप से पीला और फीका रंग देखा और उसकी अभिव्यक्ति तुरंत अतुलनीय रूप से ठंडी हो गई। बिना कुछ कहे उसने अपना फोन उठाया और संपर्क की तलाश शुरू कर दी। अपनी आंखों के कोने से फॉक्सी ने देखा कि उसकी उंगली लियांग फिक्सिंग नाम पर रुक गई थी। Liang Fixing golden age entertainment में जनसंपर्क निदेशक थे। उनके पास जादुई हाथों की एक जोड़ी थी जिसने कई अभिनेताओं के घोटालों को खूबसूरती से सुलझाया और उनकी प्रतिष्ठा बहाल की। उन्हें किसी भी जनसंपर्क प्रबंधक के लिए एक आदर्श उदाहरण माना जा सकता है। जब फॉक्सी ने ये देखा तो उसने तुरंत प्रतिक्रिया व्यक्त की। बाघ की तरह वह आगे बढ़ी और मोटिंग का फोन छीन लिया। मोटिंग, तुम क्या कर रहे हो? मामला सुलझाओ। मोटिंग का रंग बेहद बदसूरत था, जिससे ये स्पष्ट हो गया कि उसने इस मामले के बारे में इंटरनेट पर भी पाया था। फॉक्सी ने बेबसी से अपने प्रतिद्वंद्वी बिग बॉस की ओर देखा, जो एक भी शब्द कहे बिना उसे धोखा देकर बाहर निकलने में मदद करना चाहता था। पिछली बार जब मोटिंग ने बिना कुछ कहे काम किया था और सू यिमो के निजी स्टाइलिस्ट को उसकी मदद करने का आदेश दिया था, तो वह पहले ही काफी चौंक गई थी। कम से कम किसी को पता तो नहीं चला। अगर उसने दोबारा ऐसा कुछ किया तो वह सचमुच इसे सहन नहीं कर पाएगी। अगर गोल्डन एज एंटरटेनमेंट ने अचानक इन पागल परिस्थितियों में हस्तक्षेप किया तो उसे गद्दार होने का एक और लेबल मिलने वाला था, जो दो कंपनियों पर दो समय का था। अध्याय सतासी, आपको एक महिला की आवश्यकता है। फॉक्सी ने हल्के स्वर में कहा, अगर मैं इस तरह की छोटी समस्याओं को भी नहीं संभाल सकती तो मैं मनोरंजन उद्योग में कैसे जीवित रहूंगी? क्या तुमने मुझे पहले नहीं बताया कि तुम्हें मुझ पर विश्वास है?
ठीक है, आपकी वर्तमान उपस्थिति बहुत आश्वस्त करने वाली नहीं लगती। मोटी की अभिव्यक्ति गंभीर थी। फॉक्सी उसकी बातों से तब तक हैरान रह गई जब तक उसे अपने चेहरे पर लगे मेकअप की याद नहीं आई। उसने समझाया, मैंने अपनी त्वचा को इतना पीला कर लिया है और अपने ऊपर ये काले आईबैग बना लिए हैं। मैं वास्तव में मजबूत होने का दिखावा नहीं कर रहा हूँ। अगर आपको मुझ पर विश्वास नहीं है तो मैं अपना मेकअप उतार सकती हूँ। इससे पहले कि वह अपनी बात खत्म करती, मोटी अचानक आगे बढ़ा और उसकी उंगलियां धीरे से उसके गालों और आंखों से टकराईं। हालांकि यह केवल हल्का सा स्पर्श था, फॉक्सी ऐसी लग रही थी जैसे उसे बिजली का झटका लगा हो। वह थोड़ा कांपने के अलावा कुछ नहीं कर सकी। फॉक्सी की प्रतिक्रिया के कारण मोटी का चेहरा थोड़ा काला पड़ गया। उसने तुरंत अपना हाथ पीछे खींच लिया और बोला, तुम्हें अपने आप को धक्का देने की अनुमति नहीं है। फॉक्सी ने जवाब में मुस्कुराते हुए कहा, मैं ऐसा नहीं करूंगी। अगर मैं इससे निपट नहीं सकी तो मैं निश्चित रूप से यहाँ वापस आऊंगी और आपके पैर को गले लगाऊंगी। शांत होने के बाद मोटी को कुछ हद तक आराम मिला। ठीक है। उसके बाद फॉक्सी ने उसकी ओर देखते हुए अपना सिर खुजलाया। ऐसा लग रहा था जैसे वह बोलना चाहती थी लेकिन रोक रही थी। क्या आप कुछ कहना चाहते थे? मोटी ने सौम्य स्वर में पूछा, जैसे कि कल रात वह व्यक्ति बिल्कुल अलग व्यक्ति था। फॉक्सी उसे बहुत देर तक जटिल भाव से देखती रही। अंत में वह बोलने से खुद को नहीं रोक सकी। ओह, उम, मोटिंग, क्या आपने कभी अपने साथ रखने के लिए किसी महिला को ढूंढने के बारे में सोचा है? आप क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं? मोटिंग की अभिव्यक्ति तुरंत ठंडी हो गई। तुम्हारे व्यवसाय में मेरी नाक अड़ाने के लिए मुझे दोष मत दो। मैं बस सोचती हूँ। फॉक्सी ने उसकी बातों पर ध्यान से विचार किया और फिर ईमानदारी से उसके कंधे थपथपाए। मुझे लगता है कि तुम्हें एक महिला की जरूरत हो सकती है। कुछ मामलों में खुद को रोकना आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है। क्या यह आम कहावत नहीं है कि कोई व्यक्ति रात में वही सपना देखता है जो वह दिन में सोचता है? सतह पर मोटी किसी महिला के आकर्षण से चकित नहीं हुआ, लेकिन कल रात के उसके प्रदर्शन को देखते हुए उसे स्पष्ट रूप से वास्तव में इसकी आवश्यकता महसूस हुई। इस समय मोटी की अभिव्यक्ति पूरी तरह से उदास थी। शापित महिला, तुम्हें क्या लगता है कि यहाँ गलती किसकी है? आपको क्या लगता है कि कौन मुझे अपने आप को इतनी बुरी तरह से नियंत्रित करने के लिए मजबूर कर रहा है, जबकि दावत पहले से ही इतनी आकर्षक रूप से करीब है? ये देखकर कि मोटी का रंग बिगड़ रहा था, फॉक्सी अजीब तरह से खांसने लगी और जल्दी से वहां से खिसक गई। चूंकि समय समाप्त हो रहा है, मैं लिटिल बन को अलविदा कहूंगी और सेट पर चली जाऊंगी। अलविदा टिल्ड। राजधानी के बाहरी इलाके में फिल्म सिटी में जैसे ही फॉक्सी सामने आई, प्रवेश द्वार पर इंतजार कर रहे जियांग मुए के प्रशंसकों की भीड़ तुरंत गुस्से से उसकी ओर दौड़ पड़ी।
फॉक्सी फॉक्सी आ गई है। वो कमबख्त वेश्या आ गई। उसने वास्तव में सामने आने का साहस किया। दुष्ट कुतिया, आपको हमारे मुए के करीब जाने की अनुमति नहीं है। जल्दी करो और इस उत्पादन से दूर हो जाओ। फॉक्सी इस उत्पादन से भटक गई। फॉक्सी मनोरंजन उद्योग से गायब। चल भाग यहाँ से। घटनास्थल पर अफरा तफरी मच गई। जब निंगशी अंदर जा रही थी तो केवल कुछ सुरक्षा गार्डों ने उसकी रक्षा की। बाकी प्रोडक्शन क्रू आसपास खड़े होकर शो देख रहे थे। समय समय पर वे उसकी ओर इशारा करते और खिलखिलाकर हंसते। वे घूरने खंजर की तरह थे, जो एक एक करके उसे काट रहे थे। द्वेष के वे भाव एक भयंकर और भयंकर सांप के समान थे जो उसे टुकड़े टुकड़े करने की कोशिश कर रहे हों। निंगशी यह याद करने से खुद को नहीं रोक सकी कि उन दिनों एक बेहद लोकप्रिय महिला सेलिब्रिटी थी, जिसे अंततः गपशप के कारण आत्महत्या करने के लिए मजबूर होना पड़ा था। मरने के बाद उसके सुसाइड नोट में केवल पांच शब्द थे, गपशप एक भयानक चीज है। भीड़ लगातार सड़े अंडे और खराब सब्जियां फेंकती रही। किसी अनजान व्यक्ति ने एक चट्टान भी फेंकी, हालांकि चट्टान तिरछी फेंकी गई थी। जब उसने देखा कि चट्टान मेकअप आर्टिस्ट एमी को लगने वाली है, जो उस समय तमाशा देख रही थी, तो निंगशी की अभिव्यक्ति बदल गई और वह तेजी से आगे बढ़ गई। जैसे ही चट्टान एमी से आधा मीटर दूर पहुंची, उसने उसे रोकने के लिए अपने हाथ का इस्तेमाल किया। अगले ही सेकंड में उसकी बांह के जिस हिस्से पर चोट लगी थी वह खून से भीग गया। अध्याय अठासी, एक व्हाइट फ्लावर। जब क्रोधित भीड़ ने ये दृश्य देखा तो वे सभी अवाक रह गए। यहाँ तक कि एमी भी नासमझी से डरी हुई थी। पीले चेहरे के साथ फॉक्सी ने उन प्रशंसकों पर बर्फ जैसी ठंडी नजर डाली, आप लोग चाहें तो हंगामा कर सकते हैं, मेरे पास आओ। निर्दोष दर्शकों को चोट मत पहुंचाओ। रुको, अच्छा होने का दिखावा करना बंद करो। ये सही है, एक अच्छा इंसान होने का दिखावा मत करो। तुम तो बस एक बेशर्म लोमड़ी हो। फॉक्सी की नज़र और भी तीखी हो गई। यह क्या निर्धारित करता है कि मैं एक अच्छा इंसान हूँ या नहीं? इसके समर्थन में बिना सबूत के एक इंटरनेट पोस्ट या निराधार आरोपों पर आधारित अफवाह। यद्यपि आप सभी अभी भी युवा हैं, फिर भी मुझे आशा है कि आप सभी कोई भी कदम उठाने से पहले अपने दिमाग का उपयोग कर सकते हैं। आदर्श वे हैं जिन्हें अपने प्रशंसकों के आचरण के लिए भुगतान करना पड़ता है। आपके शब्द और कार्य आपके आदर्श का प्रतिनिधित्व करेंगे। अपने आप को दूसरों के द्वारा अज्ञानतापूर्वक उपयोग करने की अनुमति न दें और बिना किसी अच्छे कारण के अपने आदर्श की प्रतिष्ठा को धूमिल न करें। फॉक्सी को पता था कि इस समय उसने जो कुछ भी कहा है वह उनकी बहुमूल्य मूर्ति का उल्लेख करने के अलावा उन तक नहीं पहुंच पाएगा। हमें व्याख्यान देने की आपकी बारी कब थी? वास्तव में मुझे लगता है कि उसके पास एक बात है, जिसने अभी अभी वह पत्थर फेंका है, वह बाहर निकल जाए। क्या हम इस बात पर सहमत नहीं थे कि हम हिंसा का सहारा नहीं लेंगे और अंडे का उपयोग ही सीमित होगा? ये सही है। कौन था? हम न्याय मांगने आए हैं, मूवी की प्रतिष्ठा खराब करने नहीं। हंगामा कर रहे प्रशंसक अस्थायी रूप से शांत हो गए और फॉक्सी अंततः प्रोडक्शन सेट में घुसने में सक्षम हो गई। जब गुओ किशेंग ने देखा कि वह आ गई है तो उसने तुरंत उसे लाउंज में बुलाया।
फॉक्सी, तुम आ गई, जल्दी करो और बैठ जाओ। निर्देशक, प्रोडक्शन टीम के लिए इतनी परेशानी पैदा करने के लिए मुझे खेद है। फॉक्सी के चेहरे पर ग्लानि के भाव थे और वह गहराई से झुक गई। जब उसने देखा कि लड़की कितनी सुस्त लग रही है, तो गुओ किशेंग ने तुरंत उसे सांत्वना दी, तुम समस्या पैदा करने वाली नहीं हो। मुझे कैसे पता नहीं चलेगा कि दूसरे लोग तुम्हें बर्बाद करने की कोशिश कर रहे हैं। केवल उस पंक्ति के आधार पर कि आपके पास कोई अभिनय कौशल नहीं है, ये बिल्कुल बकवास है। जहां तक ये कहने की बात है कि आप, ओह, ये कह रहे हैं कि आप प्रोडक्शन टीम के सदस्यों के साथ सोए थे। अफवाह में फंसे लोगों में से एक होने के नाते मैं सच्चाई कैसे नहीं जान सकता। मैंने पहले भी इस तरह के कई मामले देखे हैं। मैं स्पष्ट हूं कि कौन सही है या कौन गलत। धन्यवाद निदेशक। तथ्य यह है कि गुओ किशेंग इस तरह की स्थिति में उसके पक्ष में खड़ा था, उसने वास्तव में उसे आभारी बना दिया। हालांकि इस मामले ने वास्तव में आप पर बहुत अधिक प्रभाव डाला है। जरा अपने रूखे रंग को देखो। आप ठीक होने के लिए कुछ दिन की छुट्टी क्यों नहीं ले लेते? गुओ किशेंग ने प्रस्ताव रखा। फॉक्सी ने तुरंत उत्तर दिया, कोई ज़रूरत नहीं निर्देशक, मैं शूटिंग जारी रखना चाहती हूँ। मेरी स्थिति ने पहले ही प्रोडक्शन टीम को काफ़ी असुविधा पहुंचाई है। यदि इससे प्रोडक्शन के फिल्मांकन शेड्यूल में और भी अधिक देरी होती है, तो मैं वास्तव में अपने साथ नहीं रह पाऊंगी। गुओ किशेंग ने उसका दृढ़ संकल्प देखा और कृतज्ञ अभिव्यक्ति दिखाए, अरे फिर ठीक है। यदि आप अपनी सीमा तक पहुंच जाते हैं तो आपको मुझे बताना होगा। जब वह निदेशक के साथ अपनी बैठक से बाहर आई, तो एक मजबूत शक्ति ने अचानक फॉक्सी को एक एकांत कोने में खींच लिया। उस व्यक्ति का चेहरा चिंता से भरा हुआ था और यहाँ तक कि उसके सुनहरे बालों वाला सिर भी उदासीन लग रहा था। फॉक्सी, क्या तुम्हारा हाथ ठीक है? यह एक छोटी सी चोट है, इसका इलाज पहले ही किया जा चुका है। फॉक्सी हल्के से बोली। जियांग मुए का चेहरा गुस्से से भर गया। मैं अपने प्रशंसकों को समझाने के लिए एक बयान जारी करने जा रहा था, लेकिन मिंगे ने मेरा वीबो पासवर्ड बदल दिया और मुझे लॉगिन नहीं करने दिया। उन्होंने कहा कि अगर मैं आपके लिए चीजें बदतर बना दूंगा, मैंने अभी कुछ भी किया। फॉक्सी ने अपनी छाती थपथपाई और प्रसन्नता व्यक्त की, लकी मिंगे के पास कुछ लोगों के विपरीत बुद्धिमत्ता है। जियांग मुए तुरंत आहत दिखे, तुम कृतघ्न महिला, मैं बस तुम्हारी मदद करने की कोशिश कर रहा था। फॉक्सी ने असहायता से उत्तर दिया, यदि आप वास्तव में मेरी मदद करना चाहते हैं तो मैं आपको सचेत कर दूं। एक पल में मैं एक मासूम फूल होने का नाटक करने जा रही हूँ। बस मेरे साथ मिलकर काम करो और लापरवाही से काम करने की हिम्मत मत करो, अन्यथा वास्तव में आपके साथ सभी संबंध तोड़ने के लिए मुझे दोष न दें। जियांग मोए ने अपना कान खुजलाया और थोड़ा संशय से बोला, तुमने क्या कहा कि तुम क्या बनने का नाटक करने जा रहे हो? नादान फूल, कोई दिक्कत है क्या? क्या तुम्हें यकीन है कि तुम जैसा तानाशाह फूल इतनी कठिन चुनौती को पूरा कर सकता है? बाहर में जाओ। अध्याय नवासी, मजा तो अभी शुरू हुआ है। संयोग से फॉक्सी के अधिकांश दृश्य ऐसे दृश्य थे जहां वह जिया क्विंकिंग की प्रतिद्वंद्वी के रूप में काम करेगी।
जैसे ही उसने एक पेड़ की छाया के नीचे स्क्रिप्ट की समीक्षा की, अचानक एक व्यंग्यात्मक आवाज उसके कानों में पड़ी। यो, क्या ये हमारा बड़ा सितारा नहीं है? फॉक्सी, तुम सच में प्रसिद्ध हो गई हो। अब हर कोई आपका नाम जानता है। हे हे, और वे आपके द्वारा किए गए सभी निंदनीय कार्यों के बारे में जानते हैं। आप बहुत बेशर्म हैं। आपने वास्तव में इस तरह की स्थिति पैदा करने के बाद सेट पर वापस आने की हिम्मत की। जिया क्विन किंग निंगशी के दुर्भाग्य पर खुश हुई। जब तक फॉक्सी को उत्पादन से बाहर कर दिया गया, वह फॉक्सी की जगह ले सकेगी और मुए गेगे के साथ अभिनय कर सकेगी। फॉक्सी ने अपने होंठ काटे, उसका शरीर कांप रहा था और वह दयनीय अभिव्यक्ति के साथ चुप रही। जब जिया क्विंकिंग ने फॉक्सी की शक्ल देखी तो वह खुद से और भी अधिक खुश हो गई। वह जियांग मुए के पास आई और शर्म से बोली, मुए गेगे, तुम्हें उसके जैसे लोगों से और भी दूर रहना चाहिए, अन्यथा वह आपकी प्रतिष्ठा बर्बाद कर देगी। उसके कारण आपने पहले से ही प्रशंसकों को खोना शुरू कर दिया है। जब जिया क्विंकिंग पास आई तो तुरंत इत्र की तेज गंध तैरने लगी। जियांग मुए के माथे पर नसें उभरी हुई थीं। वह मौके पर भड़कना चाहता था, लेकिन फॉक्सी की चेतावनी को याद करने के बाद उसने गहरी सांस ली और खुद को सहने के लिए मजबूर कर दिया। ये देखकर कि जियांग मुए ने उसे नजरअंदाज कर दिया था, जिया क्विंकिंग ने मान लिया कि इस तरह की स्थिति में शामिल होने से उसका मूड खराब हो गया है। उसने उसे काफी सांत्वना दी, मुए गेगे, तुम निश्चिंत रह सकते हो। प्रोडक्शन क्रू दबाव के आगे झुक जाएगा और देर सबेर फॉक्सी को बदल देगा। तुम बहुत शोर मचाते हो। जियांग मुए को अपने सभी शापों को रोकने और उन तीन शब्दों को उगलने के लिए अपना आत्मनियंत्रण पूरी तरह से समाप्त करना पड़ा। मुझे क्षमा करें मुए गेगे, मैं अब आपके आराम में खलल नहीं डालूंगा। जिया क्विन क्विन कुछ गलत सोचकर चली गई। वह इस बात से खुश नहीं थी कि कैसे जियांग मुए ने अब भी उसके साथ हमेशा की तरह बेरुखी से व्यवहार किया, लेकिन कुछ सोचने के बाद वह जल्दी ही इसे उबर गई। किसी भी स्थिति में जब वह दूसरी महिला नायिका बन गई तो उनके पास मुए गेगे के साथ बातचीत करने के बहुत सारे अवसर होंगे। वह उन अंतरंग दृश्यों के बारे में सोचकर उत्साहित हुए बिना नहीं रह सकी। दूसरी बात यह है कि निर्देशक ने उनसे निंगशी के साथ दृश्यों का फिल्मांकन जारी रखने के लिए क्यों कहा था। ये समय की बहुत बर्बादी थी। हालांकि उन्हें वे दृश्य काफ़ी पसंद आए जो वे आज फिल्मा रहे थे। उनमें से एक दृश्य था जहां उसे फॉक्सी के चेहरे पर थप्पड़ मारना था। हम जब समय आएगा वह सुनिश्चित करेगी कि फॉक्सी अपमानित हो। निर्देशक, मुझे लगता है कि इस दृश्य के लिए यदि मैं वास्तव में उसे थप्पड़ मार दूं तो परिणाम बेहतर होगा। आप क्या सोचते हैं? जिया क्विंग किंग, जो पहले कभी फिल्मांकन के प्रति ईमानदार नहीं थी, ने निर्देशक के साथ दृश्य पर चर्चा करने की दुर्लभ पहल की। बुओ किशेन को कैसे पता नहीं चला कि वह क्या सोच रही थी। उन्होंने गंभीरता से कहा, मुख्य बात कैमरा एंगल का उपयोग करना है। ज्यादा से ज्यादा चेहरे को थोड़ा सा छूना ही काफी है।
समझ गया। जिया क्विन की मौखिक रूप से सहमत थी, लेकिन उनकी आज्ञा मानने की कोई योजना नहीं थी। उसने एक वास्तविक थप्पड़ मारने का फैसला किया और उस पर कुछ और थप्पड़ मारने का फैसला किया ताकि उस फूहड़ को कुछ और पीड़ा हो। ऐसा नहीं था कि यह पहली बार था जब उसने अपने काम से बदला लिया था और वह हर बार सफल रही थी। सभी की तैयारी पूरी होने के बाद फिल्मांकन शुरू हुआ। इस दृश्य में मेंग चांगगे ने उपनाम नान वुमेन के तहत महल में प्रवेश किया था। वह अभी भी केवल एक छोटी सी महल की नौकरानी थी, लेकिन क्योंकि सम्राट ने उस पर दूसरी नज़र डाली थी, उपपत्नी जियान को ईर्ष्या हुई और उसने उसे कठिन समय देने के लिए किन पैलेस में बुलाया। बेशर्म फूहड़, तुमने वास्तव में मेरी नाक के नीचे सम्राट को बहकाने की हिम्मत की। उपपत्नी जियान ने बात करना बंद कर दिया और एक थप्पड़ जड़ दिया। जैसे ही जिया क्विंकिंग ने कोई कदम उठाया, निंगशी ने अपनी आंखें सिकोड़ ली और थोड़ा सा बगल की ओर झुक गई, बड़ी चतुराई से कैमरे से बचते हुए जिया क्विंकिंग के हाथ से बच गई। हालांकि सतह पर ऐसा लग रहा था कि उसे जोरदार झटका लगा है और उसका पूरा शरीर बुरी तरह जमीन पर गिर गया है। बाद में उसने अपना चेहरा दूसरी ओर घुमाया और मुंह से खून उगल दिया। फॉक्सी, गु किशेंग आश्चर्य से उछल पड़ा। अन्य सभी प्रोडक्शन क्रू सदस्य जो देख रहे थे, उन्हें भी झटका लगा और वे एक के बाद एक उसके चारों ओर इकट्ठा हो गए। जिया क्विंकिंग, क्या यह आपका पहला दिन का फिल्मांकन है? आप अपनी ताकत पर भी नियंत्रण नहीं रख सकते। गुओ किशेंग आमतौर पर बहुत शांत स्वभाव के थे, लेकिन इस बार उन्होंने वास्तव में अपना आपा खो दिया था। वह फिल्मांकन के बाहर होने वाले मामलों में हस्तक्षेप नहीं कर सकता था, लेकिन वह अपने सेट पर इस तरह की घृणित हरकतें बिल्कुल नहीं करेगा। मैं, जिया क्विंकिंग खुद डर गई थी। उसने पहले जानबूझकर कुछ बल प्रयोग किया था, लेकिन यह निश्चित रूप से फॉक्सी को जमीन पर गिराने और खून उगलने के लिए पर्याप्त नहीं था। इतना ही नहीं, उसे स्पष्ट रूप से पता चल गया था कि निंगशी अभी अभी चकमा दे चुकी है। सीधे शब्दों में कहें तो उसने निंगशी को छुआ तक नहीं था। इस प्रकार वह विरोध और अविश्वास में चिल्लाई, मैंने उसे केवल हल्का थप्पड़ मारा था, मैंने शायद ही कोई बल प्रयोग किया हो। वह नाटक कर रही है। अध्याय नब्बे, एक मासूम फूल की भूमिका निभाना। हालांकि उद्योग में जिया क्विंकिंग की भयानक प्रतिष्ठा और इसी तरह की घटनाओं के उनके इतिहास के साथ फॉक्सी के प्रति उनकी निर्विवाद दुश्मनी के साथ किसी ने भी उन पर विश्वास नहीं किया। निदेशक, मैं ठीक हूँ, मेरे मुंह में बस एक कट लग गया है, उस पर थोड़ी बर्फ लगाने के बाद ये ठीक हो जाएगा। किंग किंग जी संभवतः दृश्य को और भी अधिक वास्तविक बनाने की कोशिश कर रही थी, इसलिए क्रोधित न हो। फॉक्सी की अभिव्यक्ति से पता चला कि उसे गलत तरीके से पीड़ा हुई थी, लेकिन वह इसे सहन करने की कोशिश कर रही थी। ऐसा लग रहा था मानो वह समझदारी के साथ चुपचाप सहने की कोशिश कर रही हो। उस अभिव्यक्ति से बाकी भीड़ को भी उसके प्रति कुछ सहानुभूति महसूस हुई, निर्देशक को तो छोड़ ही दें। जियांग मुए बगल से देख रहा था और उसके मुंह का कोना पागलपन से हिल रहा था।
वो लगभग मौत के सदमे में था। ये बंदा एक मासूम फूल की भूमिका निभाने में बहुत अच्छा था। जिया क्विंकिंग ने उसकी नाजुक उपस्थिति को देखा और तुरंत क्रोधित हो गई, फॉक्सी, तुम अभी भी दिखावा कर रही हो। आपने स्पष्ट रूप से यह जानबूझकर किया। तुमने अपने आप को काटा। क्या तुमने पहले से ही अपने मुंह में कुछ रक्त कैप्सूल छिपा रखे थे? जिया क्विंग क्विंग, आपकी ओर से बस इतना ही काफी है। बुओ किशेंग ने जमकर चेतावनी दी। जिया क्विंकिंग के सहायक ने जल्दी से उसे पीछे खींच लिया और समझाया, क्विंग क्विंग जी, इसके बारे में भूल जाओ। निर्देशक को नाराज मत करो। हम इस घटना के लिए गलत हैं। उसने स्पष्ट रूप से सोचा कि जिया क्विंकिंग ने जानबूझकर ऐसा किया था। जिया क्विंकिंग के साथ चलते समय उसने इस तरह की कई घटनाएं देखी थीं। जिया क्विंकिंग पीछे मुड़ी और सहायक के चेहरे पर तमाचा मारा, स्क्रैम, मुझे आदेश देने के लिए यह आपकी जगह कब रही है? झटका लगने के बाद सहायक फर्श पर गिर गया, ठीक वैसे ही जैसे फॉक्सी गिरी थी। उसके मुंह के कोने से खून भी निकल रहा था। उनके आसपास मौजूद प्रोडक्शन क्रू, खासकर वे जिनकी स्थिति सहायक की तरह बहुत ऊंची नहीं थी, सहायक को ऊपर उठाने में मदद करने के लिए जल्दी से आगे बढ़े। जिया क्विंकिंग को देखते समय उनके भाव घृणा से भरे हुए थे। हालांकि फॉक्सी का निजी जीवन अस्त व्यस्त था, लेकिन उसने इसका असर कभी किसी और पर नहीं पड़ने दिया। फिल्मांकन के दौरान वह सम्मानजनक और पेशेवर थी। हालांकि जिया क्विंकिंग पूरी तरह से धूर्त थी। ये पहली बार था जब जिया क्विंकिंग पर झूठा आरोप लगाया गया था। ये देखकर कि किसी ने उसकी बात पर विश्वास नहीं किया, उसका चेहरा लाल हो गया, मानो अगले ही पल गुस्से से बेहोश हो जाने वाली हो। जैसे ही वह नियंत्रण खोने वाली थी और अपनी छवि की परवाह किए बिना फॉक्सी पर हमला करने वाली थी, किसी ने उसकी कलाई खींचने के लिए आगे कदम बढ़ाया। किंग किंग, मुझे पता है कि आप निर्देशक को प्रभावित करना चाहते थे, लेकिन आपको इसे इतनी दूर तक ले जाने की ज़रूरत नहीं थी। जो लोग जानते हैं वे कहेंगे कि आप अपने काम के प्रति समर्पित हैं, लेकिन दूसरे आपके बारे में क्या सोचेंगे? जिसने बात की वह नला था, जो अभी अभी वहां थी। नाला का आज कोई सीन नहीं था, उसे आना भी नहीं था, लेकिन फॉक्सी को मुसीबत में देखने के लिए वह फिर भी सेट पर आ गई थी। उसने नहीं सोचा था कि आने पर उसे ये सब देखने को मिलेगा। ये जिया क्विन क्विन क्या कर रही थी? ये बहुत अच्छा अवसर था, लेकिन उसने इसे इस तरह से खत्म होने दिया। ये देखते हुए कि जिया क्विंकिंग के प्रति अत्यधिक नफरत के कारण भीड़ फॉक्सी के प्रति सहानुभूति रखने वाली थी, नाला जल्दी से उसे उसकी दुर्दशा से बाहर निकालने में मदद करने के लिए आगे बढ़ी। नाला को देखकर जिया क्विंकिंग ने ऐसी प्रतिक्रिया व्यक्त की मानो उसने अभी अभी अपने परिवार को देखा हो। उसने तुरंत उसे पकड़ लिया और शिकायत करते हुए रोने लगी, नाला, ये कुतिया मुझे बदनाम करने की कोशिश कर रही है। इस डर से कि अगर जिया क्विंकिंग ने बात जारी रखी तो और भी लोग परेशान हो जाएंगे, नाला ने उसे एक कोने में खींच लिया। तुम थोड़ी देर और क्यों नहीं रुक सकती?
फॉक्सी को देर सवेर भगा दिया जाएगा, इस समय तुम उससे क्या झगड़ा कर रहे हो? जिया क्विंकिंग ने उत्सुकता से कहा, मैं पहले उसे सबक सिखाना चाहती थी, लेकिन मैंने उसे बिल्कुल भी नहीं छुआ। वो बस चकमा दे गई और ऐसा व्यवहार किया मानो मैंने उसे इतनी जोर से मारा हो कि उसने खून उगल दिया हो। नाला ने फॉक्सी को आश्वस्त करते हुए निर्देशक की ओर एक नज़र डाली, जो उदारता दिखा रही थी और तुरंत बता सकती थी कि वह किस तरह का अभिनय करने की कोशिश कर रही थी। उसने जल्दी से स्थिति को बचाने का एक तरीका सोचने की कोशिश की और कहा, क्विन क्विन, ये पर्याप्त नहीं है कि मैं तुम पर विश्वास करती हूँ। समस्या यह है कि हर कोई आप पर विश्वास नहीं करता। भले ही आप स्थिति स्पष्ट करें, इससे मदद नहीं मिलेगी। इस झंझट से बाहर निकलने का सबसे अच्छा तरीका है फॉक्सी से तुरंत माफी मांगना। ये सुनकर जिया क्विन किंग भड़क उठी, क्या क्या आप चाहते हैं कि मैं उससे माफी मांगूं? बिल्कुल नहीं नाला, आप उसके पक्ष में कैसे खड़े हो सकते हैं और उसके लिए बोल सकते हैं?